hiba nawab ने ठुकराए कई वेब Series के ऑफर, बोले Intimate Scene में हो जाती हूँ मैं अनकंफर्टेबल। हेलो, आप देख रहे हैं फर्स्ट इंडिया और मैं हूं आपके साथ अलमास सिद्दीकी। उत्तर प्रदेश के बरेली से ताल्लुक रखने वाली hiba nawab इन दिनों टीवी सीरियल jhanak में अपनी एक्टिंग से खूब धूम मचा रही हैं और इस सीरियल में इनकी एक्टिंग को खूब पसंद किया जा रहा है। भले ही टीवी सीरियल्स में hiba nawab सीधी सादी दिखाई देती हैं, लेकिन असल ज़िंदगी में काफ़ी बोल्ड और खूबसूरत हैं। वैसे तो टीवी सीरियल jhanak में इनको खूब ज़्यादा प्यार मिल रहा है और ये सीरियल टॉप फाइव की लिस्ट में भी काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। इससे पहले सोनी सब के फेमस कॉमेडी शो जीजा जी छत पर है में भी hiba nawab ने इलायची का रोल किया था और इस सीरियल में भी इनके रोल की खूब सराहना की गई थी। वेल, hiba nawab ने 2008 में एक चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर टेलीविज़न इंडस्ट्री में कदम रखा था और उन्हें हॉरर शो फिर कोई है में देखा गया था। उसके बाद से इन्हें चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर कई सारे रोल मिले और फिर इनका आखिरी चाइल्ड आर्टिस्ट रोल था लो हो गई पूजा में। जी हाँ, लो हो गई पूजा में इन्हें आखिरी बार एक चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर देखा गया था। इसके बाद से jhanak ने टीवी सीरियल से ब्रेक ले लिया था और फिर कमबैक करते हुए क्रेजी स्टूपिड लव में इन्हें लीड रोल मिला था। जी हाँ, उसके बाद से ही hiba nawab अपनी एक्टिंग को लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस रहने लगी हैं। पर बात करें उनके प्रोजेक्ट्स की तो hiba nawab को कई सारी वेब Series के ऑफर आए थे, लेकिन उन्होंने ये सारे ऑफर ठुकरा दिए थे। दरअसल टेलीविजन इंडस्ट्री में इतनी अच्छी एक्टिंग करने के बाद उन्हें वेब Series के लिए भी कई ऑफर आए थे, लेकिन hiba nawab ने उन्हें मना कर दिया था। उन्होंने कहा कि मुझे वेब Series के लिए कॉल्स आते थे, मैं वहाँ पर जाती थी, मुझे स्क्रिप्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती थी, लेकिन मेरा मेकर्स से पहला सवाल यही होता था कि क्या इसमें Intimate Scene है, और वो ये सुनकर मुझे रिजेक्ट कर देते थे और ना ही मैं इस सीन को करना चाहती थी। दरअसल हिबा ने कहा है कि मुझे Intimate Scene में काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील होता है, जिस वजह से मैंने आज तक वेब Series नहीं की है और ना ही मैंने Intimate Scene दिए हैं। बस यही वजह है कि hiba nawab ने वेब Series के ऑफर भी ठुकरा दिए हैं। वैसे तो hiba nawab अपनी पर्सनल लाइफ में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और बोल्ड दिखाई देती हैं, लेकिन उन्हें Intimate Scene से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है। वेल, उन्होंने अपनी फैमिली के बारे में ज़्यादा तो नहीं बताया है, लेकिन वो अपनी फैमिली में हमेशा अपने पापा का जिक्र करते हुए दिखाई देती हैं। उनके पापा पेशे से एक डॉक्टर हैं। वेल, hiba nawab इन दिनों टीवी सीरियल jhanak में अपनी एक्टिंग से धूम मचा रही हैं। आपको उनके बारे में ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।